तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग urdu_me_darkhast यानी कि application लिखना सीखने वाले हैं, जो कि आप लोगों के एग्ज़ाम में 5 नंबर का पूछा जाता है। क्या है 100% सही तरीका, किस तरह से लिखेंगे कि एक नंबर भी, एक मार्क्स भी नहीं कटेगा, वो 100% सही और सटीक तरीका मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ, क्योंकि घुमाकर किसी के पास भी दरखास्त लिखने के लिए बोल सकता है। 5 नंबर का पूछा जाता है, अगर एक भी गलती हुई तो समझिए कि 5 फुल मार्क्स आप लोगों को नहीं मिलेगा। तो किस तरह से लिखे कि एक भी गलती ना हो और फुल मार्क्स मिल जाए, टोटल 5 नंबर का 5 नंबर आप लोगों को मिल जाए, वो एकदम 100% सही और सटीक तरीका बताने वाली हूँ। ठीक है, हालांकि इसके पहले भी मैं आप लोगों को पिछले सेशन में भी बता चुकी हूँ urdu_me_darkhast लिखना। अगर आप लोग चाहें तो पिछले सेशन का वीडियो देखकर भी urdu_me_darkhast लिखना सीख सकते हैं। लेकिन आप लोग का बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा था कि एक बार फिर से 2024 के एग्ज़ाम के लिए न्यू और लेटेस्ट तरीका बता दीजिए। तो फाइनली आप लोग के कमेंट के बेस पर ही ये वीडियो अपलोड हुआ है और एकदम जैसा कि मैं आप लोगों को बताई 100% सही और सटीक और एकदम ज़बरदस्त ट्रिक के साथ 100% सही और सटीक तरीका मैं आप लोगों को बताऊंगी urdu_me_darkhast यानी कि application लिखने का। जी हाँ, जिससे आप लोगों का एक नंबर भी, एक मार्क्स भी नहीं कटेगा। दरखास्त को इंग्लिश में कहा जाता है application, हिंदी में कहा जाता है आवेदन। जिस तरह हिंदी में आवेदन पत्र लिखने के लिए आता है, इंग्लिश में एप्लीकेशन पेपर लिखने के लिए आता है, इन द सेम वे उर्दू में दरखास्त लिखने के लिए बोला जाता है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को जो तरीका बताऊंगी ना दरखास्त लिखने का, जो ट्रिक बताऊंगी, ये हमेशा आप लोगों को काम देगा। अगर आप लोगों का एग्ज़ाम 2024 में होने वाला है या फिर 2025 में, 26 में, 27 में, कभी भी ये ट्रिक हमेशा कामयाब रहेगा, फुल मार्क्स आप लोगों को दिलाएगा ही दिलाएगा। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले समझिए कि दरखास्त जो होता है, कॉपी चेक करने वाला जो होता है, जब आप लोगों के दरखास्त को पढ़ता है तो क्या-क्या देखकर आप लोग को 5 नंबर मिलता है। और उसके बाद से दरखास्त जो है ना, ये किसी के पास भी आप लोगों के एग्ज़ाम में बोल सकता है लिखने के लिए। प्रिंसिपल के पास, हेडमास्टर के पास, फूड कंट्रोलर के पास, अखबार एडिटर, एडिटर के पास, वज़ीर तालीम के पास, या फिर वो स्वास्थ्य विभाग में भी बोल सकता है। मतलब किसी के पास भी बोल सकता है दरखास्त लिखने के लिए और किसी भी मुद्दे पर। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर मैं आप लोगों को बता रही हूँ कि एग्ज़ाम में मान लीजिए पूछ दिया कि आप अपने कॉलेज के प्रिंसिपल के पास एक दरखास्त लिखिए जिसमें कॉलेज की फ़ीस मुआफ़ी की तलब की गई हो, यानी कि आप कॉलेज की फ़ीस नहीं दे पाए हैं और कॉलेज की फ़ीस माफ़ करने के लिए आप अपने कॉलेज के प्रिंसिपल के पास एक दरखास्त यानी कि एप्लीकेशन पेपर लिखिए। या फिर क्वेश्चन इस तरह से भी पूछ सकता है कि आप जिस स्कूल में दाखिला लेना चाहते हैं, एडमिशन लेना चाहते हैं, उस स्कूल के डायरेक्टर के पास दरखास्त लिखिए दाखिला लेने के लिए, एडमिशन लेने के लिए। या फिर आप 2 दिन बीमार थे जिसकी वजह से आप स्कूल नहीं जा पाए, तो स्कूल के हेडमास्टर के पास आप गैर हाज़िरी माफ़ करने के लिए दरखास्त लिखिए। या फिर आप नौकरी पाना चाहते हैं तो सेक्रेटरी के पास आप लिखिए दरखास्त। तो किसी भी मुद्दे पर और किसी के पास भी दरखास्त लिखने के लिए बोल सकता है। और यहीं पर स्टूडेंट हो जाते हैं कंफ्यूज, आखिर क्या करें। मान लीजिए बोल दिया कि आप अखबार एडिटर के पास दरखास्त लिखिए, और जिसमें किस चीज़ की चर्चा हो, आपके शहर में गुंडागर्दी हो रही है तो गुंडागर्दी का न्यूज़ जो है ना, खबर छपवाने के लिए आप अखबार एडिटर के पास लिखिए दरखास्त। तो स्टूडेंट कंफ्यूज होकर रह जाते हैं, आखिर कैसे लिखें, क्या है तरीका। तो चलिए समझते हैं। सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि दरखास्त में पाँच नंबर मिलता कहाँ से है। समझिए, यहाँ पर जो कॉपी चेक करने वाला होता है ना, वो आपके दरखास्त को देखता है कि आप लोग स्टार्टिंग में सबसे पहले जिसके पास आप लोग दरखास्त लिखे हैं उसका नाम एहतराम से लिए हैं कि नहीं, ठीक है। और जिस व्यक्ति मतलब जिसके पास आप लोग ख़त लिखे हैं वो व्यक्ति, वो इंसान किस विभाग से जुड़ा हुआ है। जैसे कि ये प्रिंसिपल साहब के पास दरखास्त लिखा गया है तो ऑब्वियसली बात है कि प्रिंसिपल साहब किसी कॉलेज से ही जुड़े होंगे या फिर किसी स्कूल से ही जुड़े होंगे, यानी कि या तो वो कॉलेज के प्रिंसिपल होंगे नहीं तो स्कूल के प्रिंसिपल होंगे। तो यहाँ पर गवर्नमेंट कॉलेज लिख दिया गया है, ठीक है। और शहर वो मैं आप लोगों को बताऊंगी, मतलब कॉपी चेक करने वाला होता है ना, वो देखता है कि जिसके पास आप लोग ख़त लिखे, सॉरी दरखास्त लिखे हैं, उसका नाम एहतराम से लिए हैं कि नहीं, और शहर और विभाग का नाम लिखे हैं कि नहीं, जिस विभाग से वो व्यक्ति संबंधित है जिसके पास आप लोग ख़त लिखे हैं। तो यहाँ से आप लोग को एक नंबर मिल जाता है। अभी आप लोग को थोड़ा बहुत नहीं समझ में आ रहा होगा, लेकिन टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अभी मैं आप लोगों को स्टार्टिंग से बताऊँगी कि कैसे लिखना है दरखास्त, तब आप लोग को समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से एक नंबर। उसके बाद बात आती है मौजू की। जो कॉपी चेक करने वाला होता है वो देखता है कि आप लोगों ने मौजू सही ढंग से लिखा है कि नहीं। मौजू का मतलब होता है टॉपिक, किस चीज़ के लिए, किस लिए आप लोग दरखास्त लिखे हैं, उसी को कहते हैं मौजू यानी कि टॉपिक। क्या है आप लोगों का टॉपिक दरखास्त लिखने का, तो मौजू सही से लिखिएगा तो यहाँ से आप लोगों को एक नंबर मिलता है। तो एक नंबर और एक नंबर, दो नंबर हो गया। उसके बाद से स्टार्टिंग आप लोग की कैसी है, लिखने की शुरुआत आप लोग कैसे किए हैं, जिस चीज़ के लिए, जिस लिए आप लोग दरखास्त लिखे हैं वो बात को बेहतरीन ढंग से लफ्ज़ों को सजा कर लिखे हैं कि नहीं, ये सारा चीज़ यहाँ पर देखा जाता है। कॉपी चेक जो करता है वो सारा चीज़ ये देखता है। तो यहाँ से आप लोग को एक नंबर मिलता है। मतलब जनाब आली नहायत अदब के साथ, ये मतलब मैं आप लोग को बताऊंगी, टेंशन फ्री रहिए। ये स्टार्टिंग और फिर आप अपनी बात को कितने अच्छे तरीके से लिखे हैं, ये हर एक चीज़ देखकर कॉपी चेक करने वाला जो है वो एक नंबर देता है। तो यहाँ से एक नंबर, तो एक नंबर, एक नंबर, एक नंबर, तीन नंबर हो गया ना, एक दो तीन, तीन नंबर हो गया। उसके बाद से आप लोग ख़त्म कैसे किए हैं, आप लोग का एंडिंग कैसा है, तो यहाँ से एक नंबर मिलता है। तो चार नंबर हो गया, एक दो और ये हो गया तीन और ये हो गया चार, चार नंबर मिल जाता है। उसके बाद से लास्ट जो एक नंबर होता है ना, वो डेट डालने की वजह से मिलता है। आप लोग डेट डाले हैं कि नहीं, ये कॉपी चेक करने वाला देखता है कि किधर डेट डाला जाता है, ये भी तो आप लोगों को पता रहना चाहिए ना। तो यहाँ पर आप लोगों को एक नंबर मिलता है, ठीक है ना। तो पाँच नंबर तो हो ही गया ना, एक नंबर यहाँ से, एक नंबर यहाँ से, दो नंबर, और ये हो गया, ये पूरा लिखने की वजह से एक नंबर मिलता है, तो तीन नंबर। उसके बाद से यहाँ से चार नंबर और डेट डालने की वजह से पाँच नंबर।
और टोटल पाँच नंबर तो हो गया। तो बस इसी तरह से आप लोगों को पाँच नंबर मिलता है। अगर इन सभी बातों पर ध्यान देते हैं, स्टार्टिंग और एंडिंग का ख्याल रखते हैं, लफ्ज़ों को कैसे सजा कर लिखना है, ये सारा चीज़ आप लोगों को पता रहता है, तो समझिए कि आप लोगों की मुट्ठी में तो पाँच नंबर पक्का है। और जो मैं अभी तरीका बताने वाली हूँ इस तरह से लिखेंगे तो आप लोग को टेंशन फ्री हो जाना है <laughs> तरीका सीख कर, क्योंकि इस तरह से आप लोग लिखेंगे ना तो मैं पूरे विश्वास के साथ कह रही हूँ कि एक नंबर भी नहीं कटेगा, फुल मार्क्स पाँच में पाँच नंबर आप लोग का आ जाने वाला है। तो चलिए अब मैं आप लोग को स्टार्टिंग से बताती हूँ कि कैसे आप लोग को दरखास्त लिखना है। सबसे पहले तो ये जो मैं दरखास्त लिखी हूँ, जो कि बोर्ड पर आप लोगों को लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा, इस दरखास्त को मैं दो कलर के मार्कर से लिखी हूँ, एक ब्लैक और एक ब्लू। ठीक है, जो मैं ब्लैक कलर के मार्कर से लिखी हूँ, जिस जिस लफ्ज़ों को, जिस सेंटेंसेस को मैं ब्लैक कलर के मार्कर से लिखी हूँ, उसको मैं अंडरलाइन भी कर दी हूँ, आप लोग देख सकते हैं नीचे अंडरलाइन भी कर दी हूँ। तो जितने भी जुमले हैं और जितने भी लफ्ज़ हैं जो कि मैं ब्लैक कलर के मार्कर से लिखी हूँ और नीचे अंडरलाइन कर दी हूँ, ये हर दरखास्त में रहेगा, चाहे आप किसी के पास भी दरखास्त क्यों ना लिख रहे हो, हर दरखास्त हर application में रहेगा। और बाकी जो मैं ब्लू कलर के मार्कर से लिखी हूँ, ये टॉपिक चेंज होने पर चेंज होगा। ठीक है, जैसे कि आप लोग के एग्जाम में बोल सकता है कि प्रिंसिपल ना देकर हेडमास्टर साहब के पास खत लिख, दरखास्त लिखने के लिए बोल सकता है, तो बस ये प्रिंसिपल साहब हट जाएगा, हेडमास्टर साहब लग जाएगा। तो वही मैं बताना चाह रही हूँ कि ये जो ब्लू कलर के मार्कर से जितने भी सेंटेंसेस और लफ्ज़ों को लिख दी हूँ ना, ये टॉपिक चेंज होने पर, मुद्दा चेंज होने पर चेंज होता रहेगा, लेकिन जो ब्लैक कलर के मार्कर से लिख दी हूँ और नीचे अंडरलाइन कर दी हूँ, ये हर दरखास्त में रहेगा, चाहे आप किसी के पास भी दरखास्त क्यों ना लिख रहे हो। ठीक है, अब देखिए आप लोग को लिखने की शुरुआत कैसे करनी है। समझिए कि आप लोग का पेज है, आप लोग का जो नोटबुक का पेज होता है पन्ना, समझिए कि उसी तरह का ये भी पेज है। और पेज के सबसे पहले आप लोगों को दाएं तरफ चले जाना है। किधर जाना है? दाएं तरफ, यानी कि राइट हैंड साइड। और आप लोगों को लिखना है बखिदमत जनाब। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, ये मैं ब्लैक कलर के मार्कर से लिखी हूँ और नीचे अंडरलाइन भी की हूँ, यानी कि ये हर दरखास्त में रहेगा, चाहे आप किसी के पास भी दरखास्त क्यों ना लिख रहे हो, ये हर दरखास्त में आप लोग लिखेंगे बखिदमत जनाब। और उसके बाद से आप जिसके पास दरखास्त लिख रहे हैं उसका नाम लिखना है। जैसे कि ये दरखास्त लिखा गया है प्रिंसिपल साहब के पास, तो मैं लिख दी हूँ प्रिंसिपल साहब। अगर आप लोग एग्ज़ाम में पूछ दिया कि हेडमास्टर साहब के पास ख़त लिखिए, तो बस ये प्रिंसिपल साहब हटाकर हेडमास्टर साहब लगा दीजिए। मतलब कि स्टार्टिंग में ये बखिदमत जनाब रहेगा और उसके बाद से आप लोग जिसके पास भी लिख रहे हैं ख़त उसका नाम लिख दीजिए। हेडमास्टर साहब के पास लिखना है तो लिख दीजिए बखिदमत जनाब हेडमास्टर साहब। एडिटर, अखबार एडिटर, एडिटर के पास लिखना है तो लिख दीजिए बखिदमत जनाब एडिटर साहब या फिर अखबार एडिटर साहब। ठीक है, डायरेक्टर साहब के पास लिखना है तो बखिदमत जनाब प्रिंसिपल साहब हटाकर डायरेक्टर साहब लगा दीजिए। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि बखिदमत जनाब स्टार्टिंग में तो रहेगा, हर दरखास्त में रहेगा, उसके बाद से जिसके पास आप लोगों को दरखास्त लिखना है उसका नाम लिख देना है। ठीक है, ये बात समझ में आ गई। उसके बाद से इसके जस्ट एक लाइन नीचे चले आना है और प्रिंसिपल साहब जिस कॉलेज या फिर जिस स्कूल के प्रिंसिपल हैं उस कॉलेज या फिर स्कूल का नाम लिखना है।
और उसके बगल में शहर का नाम लिखना होता है अगर आप रियल में किसी के पास दरखास्त लिख रहे हैं तो। लेकिन अगर आप लोग एग्ज़ाम दे रहे हैं, एग्ज़ाम हॉल में बैठकर दरखास्त लिख रहे हैं, तो किसी कॉलेज या फिर स्कूल का नाम लिखने की ज़रूरत नहीं है। आप सिंपली यहाँ पर लिख दीजिए गवर्नमेंट कॉलेज, काम चल जाएगा। और बगल में शहर का नाम लिखने के बजाय अलिफ बे जीम डाल दीजिए। अब यहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो कि कंफ्यूज हो गए होंगे, क्यों मैम हम लोग यहाँ पर शहर का नाम और कॉलेज का नाम क्यों नहीं डाल सकते हैं, हम तो बिल्कुल डालेंगे। तो देखिए यहाँ पर मेरी बात को ज़रा ध्यान से समझ लीजिए। अगर आप लोग चाहते हैं कॉलेज या फिर स्कूल का नाम डालना, शहर का नाम डालना, तो डालिए, कोई दिक्कत नहीं है, मैं रोकूंगी नहीं। लेकिन अगर आप लोग मेरी राय मानेंगे तो मैं आप लोगों को यही राय दूंगी कि आप लोग कॉलेज या फिर स्कूल का नाम डालने के बजाय सिंपली गवर्नमेंट कॉलेज या फिर गवर्नमेंट स्कूल डाल दीजिए, ठीक है। और उसके बगल में शहर का नाम लिखने के बजाय अलिफ बेजिम, जैसे कि मैं लिख दी हूँ अलिफ बेजिम, इसी तरह आप लोग लिख दीजिए। इसलिए मैं बोल रही हूँ ना, क्योंकि यही है हंड्रेड परसेंट सही तरीका एग्जाम हॉल में बैठकर दरखास्त लिखने का। अगर रियल में किसी के पास आप लोग दरखास्त लिख रहे हैं तब तो आप लोग को स्कूल या फिर कॉलेज का नाम लिखना ही है, शहर का नाम लिखना ही है। लेकिन अगर आप लोग एग्जाम हॉल में बैठकर लिख रहे हैं ना दरखास्त, तो ये है हंड्रेड परसेंट सही तरीका जिससे आप लोगों का एक नंबर भी नहीं कटेगा। लेकिन अगर आप लोग शहर का नाम लिख देते हैं, कॉलेज या फिर स्कूल का नाम लिख देते हैं, तो हो सकता है कि आप लोग के नंबर कटने के चांसेस बढ़ जाए। तो क्या ज़रूरी है ज़्यादा रिस्क लेना, बस एग्जामिनर जो कॉपी चेक करने वाला है ना, उसको दिखाना है कि आप लोग को हाँ दरखास्त लिखने आता है। और क्या देखता है कॉपी चेक करने वाला जो है ना, यही देखता है कि आप लोग को दरखास्त लिखने आ रहा है कि नहीं, क्या चीज़ कहाँ पर मौजू कहाँ डाला जाता है, ठीक है, डेट कहाँ डाला जाता है और एंडिंग कैसे किया जाता है, ये सब आप लोग को आता है कि नहीं, बस यही कॉपी चेक करने वाला देखता है, ठीक है। तो बस आप लोग को दिखा देना है कि हाँ हमें दरखास्त लिखने आता है। अब जस्ट इसके एक लाइन और नीचे चले आना है। अब बात आती है मौजू की। जिस तरह मैं ये मौजू लिखी हूँ ना, इसी तरह आप लोगों को मौजू लिखना है, क्लोन देकर और डैश दे देना है। जिस तरह से मैं लिखी हूँ इसी तरह से आप लोग को लिखना है, कोई बदलाव नहीं, ये हर दरखास्त में रहेगा। और उसके बाद से डैश देने के बाद यहाँ पर आप लोगों को मौजू लिखना है ना, किस लिए आप दरखास्त लिखे हैं। जैसे कि ये प्रिंसिपल साहब के पास दरखास्त लिखा गया है स्कूल की फ़ीस माफ़ी के लिए, ठीक है ना। आप लोग के खुद ट्वेल्थ क्लास के उर्दू का जो मॉडल पेपर 2024 के लिए आया है, उसमें क्वेश्चन पूछा गया है कि स्कूल की फ़ीस माफ़ करने के लिए अपने कॉलेज के प्रिंसिपल के पास दरखास्त लिखे। तो वही वाला क्वेश्चन उठाकर मैं देखी कि चलो ये मॉडल पेपर में पूछ ही दिया है तो इसी का डायरेक्ट मैं सोल्यूशन करा देती हूँ। तो मॉडल पेपर का क्वेश्चन है जिसका आंसर मैं यहाँ पर लिख दी हूँ, ठीक है। प्रिंसिपल साहब के पास ये ख़त लिखा गया, सॉरी दरखास्त लिखा गया है किस चीज़ के लिए, मौजू क्या है, तो स्कूल, स्कूल की फ़ीस, सॉरी स्कूल में लिख दी हूँ, यहाँ पर स्कूल नहीं रहेगा कॉलेज रहेगा, क्योंकि गवर्नमेंट कॉलेज है ना, इस चीज़ का आप लोग ध्यान रखिएगा। अगर स्कूल का बोला है तो आप लोग को स्कूल लिखना है, कॉलेज का बोला है तो कॉलेज लिखना है। तो यहाँ पर क्या रहेगा, कॉलेज की फ़ीस। यहाँ पर थोड़ी सी मुझसे मिस्टेक हो गई और मैं इस मिस्टेक को सुधार भी दी, कॉलेज लगा दी, ठीक है।
तो इसी तरह से आप लोगों को भी लिखना है, मौजू लिखकर और डैश देना है और जो भी आप लोगों का मौजू है वो मौजू लिख दीजिए और लास्ट में से ताल्लुक ज़रूर लगाइएगा। जैसे कि ये दरख्वास्त प्रिंसिपल साहब के पास लिखा गया था कॉलेज की फ़ीस माफ़ करने के लिए ना, तो मौजू में देखिए मैं क्या लिखी हूँ, कॉलेज की फ़ीस माफ़ी से ताल्लुक, लास्ट में से ताल्लुक लगाना ज़रूरी है। मान लीजिए आप लोगों के एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछ दिया कि आप अपने स्कूल के डायरेक्टर के पास एक दरख्वास्त लिखिए जिसमें दो दिनों की गैर हाज़िरी मुआफ़ करने की तलब की गई हो, तो अब आप लोगों का मौजू बदल गया ना, दो दिनों की गैर हाज़िरी यानी कि दो दिन आप अब्सेंट थे तो उसकी माफ़ी, मतलब दो दिन की गैर हाज़िरी मुआफ़ करवाने के लिए आप अपने स्कूल के डायरेक्टर के पास दरख्वास्त लिखना है। तो अब आप लोगों का मौजू बदल गया, मौजू क्या है, दो दिनों की गैर हाज़िरी मुआफ़ करवाना। तो अब मौजू इसी तरह लिखा रहेगा, बस ये कॉलेज की फ़ीस माफ़ी जो है ना ये हट जाएगा, लास्ट में तो से ताल्लुक़ रहेगा, ये हट जाएगा। अब क्या है मौजू क्या है आप लोगों का, दो दिनों की गैर हाज़िरी मुआफ़ करवाना, किससे, तो स्कूल के डायरेक्टर से। तो यहाँ पर डायरेक्टर साहब आ जाएगा और आप लोग लिखेंगे मौजू में क्या, दो दिनों की गैर हाज़िरी मुआफ़ी और लास्ट में से ताल्लुक़। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। देखिए ये दरखास्त लिखा गया था प्रिंसिपल साहब के पास कॉलेज की फ़ीस माफ़ करने के लिए, तो कॉलेज की फ़ीस माफ़ी लास्ट में से ताल्लुक़ लग गया। अगर आप लोगों का मौजू है दो दिनों की गैर हाज़िरी मुआफ़ करने से रिलेटेड, तो आप लोग लिखिए दो दिनों की गैर हाज़िरी माफ़ी से ताल्लुक़, ठीक है। लास्ट में से ताल्लुक़ लगाना ज़रूरी है, वही चीज़ मैं आप लोगों को समझा रही हूँ। लास्ट में से ताल्लुक़ हर दरख्वास्त में रहेगा। एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं। मान लीजिए आप नौकरी लेना चाहते हैं और इसकी वजह से एग्ज़ाम में बोल दिया कि आप नौकरी के लिए आप सेक्रेटरी साहब के पास एक दरख्वास्त लिखिए, तो अब यहाँ पर प्रिंसिपल साहब हट जाएगा, सेक्रेटरी साहब लग जाएगा और मौजू क्या हो गया, नौकरी पाना। नौकरी लेने के लिए आप लोग सेक्रेटरी साहब के पास दरख्वास्त लिखना है, तो मौजू में लिखेंगे नौकरी लेने से ताल्लुक़, सिंपल। तो मौजू लिखने लिखना जो है ना, बहुत सारे स्टूडेंट कम इसको टफ समझ लेते हैं कि मौजू में क्या लिखे, किस तरह से लिखे, समझ में नहीं आता है, लेकिन बहुत ज़्यादा आसान है। बस जिस जो भी आप लोगों का मौजू हो वो स्टार्टिंग में थोड़ा सा लिख दीजिए और लास्ट में से ताल्लुक़ लगा दीजिए, मतलब कॉम्बिनेशन बैठना भी चाहिए। कॉलेज की फ़ीस मुआफ़ी से ताल्लुक़, अच्छा लग रहा है ना। उसी तरह दो दिनों की गैर हाज़िरी मुआफ़ी से ताल्लुक़, नौकरी लेने से ताल्लुक़, ठीक है। या फिर शहर में बहुत ज़्यादा गुंडागर्दी हो रही है जिसके जिस, जिसकी खबर आप अखबार में छपवाना चाहते हैं, जिसकी वजह से आप अखबार एडिटर के पास ख़त लिखना चाहते हैं, तो लिख दीजिए यहाँ पर एडिटर साहब और मौजू क्या है, शहर की गुंडागर्दी से रिलेटेड, तो यहाँ पर लिख दीजिए शहर की गुंडागर्दी से ताल्लुक़, मौजू में हो जाएगा। तो जो भी मौजू हो बस लास्ट में से ताल्लुक़ लगा दीजिएगा। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। मैं एक ही चीज़ को बार बार बोलती हूँ ताकि आप लोगों को उसी वक्त याद हो जाए और माइंड में फिट हो जाए, समझ में आ जाए, ठीक है। यहाँ तक समझ में आ गया। यहाँ से आप लोग को दो नंबर मिल जाएगा, एक नंबर यहाँ से, एक नंबर यहाँ से, दो नंबर क्लियर है।
अब आगे बढ़ते हैं, जस्ट एक लाइन नीचे चले आना है और इतना स्पेस छोड़कर, जितना मैं स्पेस छोड़ी हूँ ना, इतना स्पेस छोड़कर यहाँ पर लिखना है आप लोग को जनाब आली। जिस तरह से मैं लिखी हूँ ध्यान से देख लीजिए और इसको एक बार आप लोग कॉपी पर ज़रूर उतार लीजिएगा, लिख लीजिएगा इसको, ताकि प्रैक्टिस भी हो जाए। जिस तरह से मैं लिखी हूँ ना जनाब आली, बिल्कुल इसी तरह से आप लोग को जनाब आली लिखना है, ठीक है। जनाब आली और ये एक्सक्लेमेशन मार्क देना ज़रूरी है, ठीक। उसके बाद से फिर एक लाइन नीचे चले आना है आप लोगों को और थोड़ा सा स्पेस छोड़ना है और यहाँ से लिखना है नहायत अदब के साथ अर्ज़ है कि ये जो स्टार्टिंग में लिखी हूँ ना, ये हर दरख्वास्त में रहेगा, हर application में रहेगा, चाहे आप किसी के पास भी दरख्वास्त क्यों ना लिख रहे हो। नहायत अदब के साथ अर्ज़ है कि ये हर दरख्वास्त में रहेगा। ब्लैक कलर के मार्कर से लिखी हूँ और नीचे अंडरलाइन भी कर दी हूँ। स्टार्टिंग अच्छी होनी चाहिए ना, अगर इस तरह से लिखेंगे तो समझिए कि आप लोग का कंफर्म है कि पाँच नंबर मिलेगा ही मिलेगा, नो डाउट, ठीक है। तो नहायत अदब के साथ अर्ज़ है कि अब आप लोग का जो भी मौजू है, जो भी जिस लिए आप लोग दरख्वास्त लिखे हैं, उस बात को एकदम बेहतरीन ढंग से लफ्ज़ों को सजा कर लिखना है। अब यहाँ पर आप लोग को जो कुछ भी लिखना है ना, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, आपके सोच के ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितना बढ़िया तरीके से सोचकर लफ्ज़ों को सजा कर लिख पा रहे हैं। तो देखिए कितने बेहतरीन ढंग से लफ्ज़ों को सजा कर मैं लिखी हूँ, ज़रा पढ़िए और सुनिए। मैं पढ़ रही हूँ, आप लोग सुनिए। मैं आपके इंटर कॉलेज के दूसरे साल का एक गरीब तालिब इल्म हूँ, यानी कि स्टूडेंट हूँ। मैं आपके इंटर कॉलेज का, प्रिंसिपल साहब के पास ये दरखास्त लिखा गया ना, तो स्टार्टिंग इस तरह से रहेगी। नहायत अदब के साथ अर्ज़ है कि मैं आपके इंटर कॉलेज के दूसरे साल का, यानी कि सेकेंड ईयर का एक गरीब तालिब इल्म हूँ, यानी कि स्टूडेंट हूँ। कितना अच्छा स्टार्टिंग है ना, इसी तरह से आप लोगों को भी स्टार्टिंग करना है। मेरे वालिद एक बहुत ही कलील तनख्वाह वाले ओहदे पर मुलाजिम हैं, यानी कि मेरे जो वालिद हैं पिताजी, वो बहुत ही कम तनख्वाह वाले पोस्ट पर नौकरी करते हैं, ठीक है। वालिद की कलील आमदनी हम भाई बहनों की तालीम में रुकावट बनती है। वालिद की जो कलील आमदनी है, जो बहुत कम आमदनी है, वो हम सभी भाई बहनों की तालीम और तरबियत में, शिक्षा में रुकावट बनती है, ठीक है। फिर भी किसी ना किसी तरह हम सब भाई बहन ता, तालीम हासिल कर रहे हैं। फिर भी किसी ना किसी तरह हम सब भाई बहन जो है ना तालीम हासिल कर रहे हैं, शिक्षा ले रहे हैं। मैं हमेशा अपने दर्जा में अव्वल आती हूँ, यानी कि मैं हमेशा अपने क्लास में फ़र्स्ट आती हूँ और तमाम मज़ामीन में अच्छे नंबर हासिल करती हूँ, यानी कि सभी सब्जेक्ट में अच्छे नंबर हमको मिलते हैं, ठीक है। मेरे वालिद कुछ दिनों से बहुत तेज़ बीमार हैं, जिसके वजह से वह ना तो मुलाजमत करने गए और ना ही कॉलेज की फ़ीस दे पाएंगे, ठीक है। उसके बाद से एक लाइन नीचे चले आना है और इतना स्पेस छोड़ते हुए, जैसे कि मैं ब्लैक कलर के मार्कर से लिखी हूँ कि लिहाजा आपसे पुरखलूस गुजारिश है कि, ये भी हर दरख्वास्त में रहेगा, लिहाजा आपसे पुरखलूस गुजारिश है कि मेरे वालिद की गरीबी और परेशानियों को मद्देनज़र रखते हुए कॉलेज की फ़ीस मुआफ़ करने की ज़हमत फरमाएँ।
ठीक है। उसके बाद से यहाँ पर तो बात ख़त्म हो जाती है। और ये जो लास्ट लाइन है ना, जो लिखी हूँ ब्लैक कलर के मार्कर से, ये हर दरखास्त में रहेगा, इसलिए इसके लिए देखिए ये लास्ट में इसको भी मैं बॉक्स में बंद कर दे रही हूँ। इसके लिए मैं आपकी दिल से शुक्रगुजार रहूँगी, ठीक है। इसके लिए मैं आपकी दिल से शुक्रगुजार रहूँगी अगर आप हमारे कॉलेज की फ़ीस माफ़ कर देते हैं तो। तो कितने अच्छे तरीके से लफ्ज़ों को सजाकर मैं लिखी थी, और बस इसी तरह से आप लोगों को भी लिखना है, लफ्ज़ों को सजाकर बेहतरीन ढंग से, ठीक है। यहाँ पर आप लोग जो कुछ भी लिखेंगे, जो ब्लू कलर के मार्कर से लिखी हूँ यहाँ पर, यहाँ पर आप लोग जो कुछ भी लिखेंगे ये सब कुछ आप पर डिपेंड करेगा कि आप कितने अच्छे तरीके से अपने बात को कह पा रहे हैं, कितने अच्छे तरीके से अपने मौजू को एक्सप्लेन कर पा रहे हैं। बस इसी तरह से आप लोगों को लिखना है। एक बार मैं फिर से पढ़ देना चाहती हूँ। नहायत अदब के साथ अर्ज़ है कि मैं आपके इंटर कॉलेज के दूसरे साल का एक गरीब तालिब इल्म हूँ। मेरे वालिद एक बहुत ही क़लील तनख्वाह वाले ओहदे पर मुलाजिम हैं। वालिद की क़लील आमदनी हम भाई बहनों की तालीम में रुकावट बनती है, फिर भी किसी ना किसी तरह हम सब भाई बहन तालीम हासिल कर रहे हैं। मैं भी हमेशा अपने दर्जे में अव्वल आती हूँ और तमाम मज़ामीन में अच्छे नंबर हासिल करती हूँ। मेरे वालिद कुछ दिनों से बहुत तेज़ बीमार हैं, जिसके लिए, जिसके वजह से वह ना तो मुलाजमत करने गए और ना ही कॉलेज की फ़ीस दे पाएंगे। लिहाजा आपसे पुरखलूस गुजारिश है कि मेरे वालिद की गरीबी और परेशानियों को मद्देनज़र रखते हुए कॉलेज की फ़ीस माफ़ करने की ज़हमत फ़रमाएँ। और लास्ट में ये भी हर दरख्वास्त में रहेगा। इसके लिए मैं आपके दिल, इसके लिए मैं आपकी दिल से शुक्रगुजार रहूँगी, ठीक है। अगर आप लड़के हैं तो लिख दीजिएगा इसके लिए मैं आपका दिल से शुक्रगुजार रहूँगा, रहूँगी नहीं रहेगा, रहूँगा हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर तो बात ख़त्म हो जाती है। उसके बाद से आप लोगों को इसी पेज के बाएं तरफ चले जाना है, लेफ़्ट हैंड साइड, और लिखना है आपकी फर्मा बरदार शागिर्द, ठीक है। मतलब कि यहाँ पर क्या लगते हैं जिसके पास आप लोग दरखास्त लिखे हैं उनके क्या लगते हैं। प्रिंसिपल साहब की मैं स्टूडेंट ही लगती हूँ ना, तो इसी वजह से मैं लिख दी हूँ शागिर्द का मतलब होता है स्टूडेंट, तो आपकी फर्मा बरदार शागिर्द। अगर आप लोग लड़के हैं तो लिख दीजिएगा आपका फर्मा बरदार शागिर्द। अब मान लीजिए कि आप किसी ऐसे शख्स के पास दरखास्त लिखे हो जिसके मतलब आप, आपको पता नहीं कि आप उनको, आप उनके क्या लगते हैं। जैसे कि मान लीजिए अखबार एडिटर के पास ही लिख दिए हैं, ठीक है। अखबार एडिटर के पास मान लीजिए आप लोगों ने दरखास्त लिखा है, तो यहाँ पर लास्ट में आप लोग क्या लिखेंगे, आपका फर्मा बरदार शागिर्द। शागिर्द का तो मतलब होता है स्टूडेंट, आप तो अखबार एडिटर साहब के स्टूडेंट तो है नहीं, तो अब यहाँ पर आप लोग क्या लिखेंगे, तो यहाँ पर आप लोग लिखेंगे आपका मुखलिस, ठीक है। क्या लिखेंगे, आपका मुखलिस, काम चल जाएगा। आपका मुखलिस, मुखलिस लिख देना है और जस्ट नीचे नाम लिखा जाता है, लेकिन आप लोगों को नाम नहीं लिखना है। ये प्रिंसिपल साहब के पास दरखास्त लिखा गया था, इसी वजह से मैं लास्ट में लिख दी हूँ आपकी फरमान बरदार शागिर्द, ठीक है। और नीचे नाम लिखा जाता है।
आप लोग अगर एग्ज़ाम हॉल में बैठकर ये दरख्वास्त लिख रहे हैं तो नाम नहीं लिखिएगा, नाम की जगह अलिफ बेजिम जैसे कि मैं डाली हूँ इस तरह से आप लोगों को लिख देना है, ठीक है। लेकिन अगर आप लोग रियल में किसी प्रिंसिपल साहब के पास दरख्वास्त लिख रहे हैं तो रियल सब कुछ डालना है, नाम भी डालना है, कॉलेज का नाम भी डालना है, सब कुछ रियल डालना है। नीचे क्लास की जगह ए बी सी डाल दीजिए। रोल नंबर है नीचे, आप लोगों को वीडियो में नहीं दिख रहा होगा, थोड़ा स्पेस नहीं मिल पा रहा है, इस वजह से मैं आप लोगों को स्क्रीनशॉट लेने का मौका दूंगी ना तो ये दिखा दिया जाएगा रोल नंबर भी। रोल नंबर की जगह एक्स वाई जेड डाल देना है, बस बात ख़त्म, ठीक है। और यहाँ पर फाइनली कंप्लीट हो जाता है दरख्वास्त। और डेट वगैरह डालना तो बहुत ज़्यादा आसान होता है। देखिए जहाँ पर आप लोग आपकी फर्मा बरदार शागिर्द लिखे हैं ना, और उसके बाद से नीचे नाम, क्लास, रोल नंबर वगैरह हो गया, तो जस्ट इसी के आप लोग को दाएं तरफ चले आना है, इसी के जस्ट दाएं तरफ राइट हैंड साइड, और यहीं पर आप लोग को डेट डालना रहता है। यहाँ पर मैं डेट डाल दी हूँ, ठीक है, तीस बारह दो हज़ार तेईस आज का डेट है। सिंपल, आप जिस दिन ये दरख्वास्त लिख रहे हो उस दिन का डेट डाल दीजिएगा, कोई भी डेट डाल सकते हैं, लेकिन कोशिश कीजिए जिस दिन आप लोग दरख्वास्त लिख रहे हैं ना उसी दिन का डेट डाल दें, बस बात ख़त्म। और यहाँ पर फाइनली हो गया दरख्वास्त का दी एंड। इसी तरीके से दरख्वास्त लिखा जाता है। और मुझे पूरा विश्वास है कि अगर आप लोग जिस तरह से मैं आप लोगों को बताई हूँ ना, इसी तरीके से अगर आप लोग दरख्वास्त लिखते हैं एग्ज़ाम में बैठकर, एग्ज़ाम हॉल में बैठकर, तो फुल मार्क्स आप लोग को मिल जाने वाला है, एक नंबर भी नहीं कटेगा। एक बार चलिए एक मिनट में फटाफट रिवीजन करते हैं। सबसे पहले लिखना है आप लोग को बखिदमत जनाब, उसके बाद से जिसके पास आप लोग ख़त लिखे उसका नाम लिखना है, जस्ट नीचे विभाग का नाम लिखा है लिखना है, प्रिंसिपल साहब जिस कॉलेज या, या फिर जिस स्कूल के प्रिंसिपल है उस कॉलेज या फिर स्कूल का नाम लिखा जाता है, लेकिन आप लोग को गवर्नमेंट कॉलेज लिखना है और शहर की जगह अली बेजिम डाल देना है, ठीक है। मौजू लिखना है, इसी तरह से लिख कर डैश दे देना है और मौजू जो भी है लिख दीजिए, लेकिन लास्ट में से ताल्लुक ज़रूर लगाना है। उसके जस्ट नीचे चला चले आना है और इतना इतना स्पेस छोड़ छोड़ते हुए आप लोग को जनाब आली लिखना है, एक्सक्लेमेशन मार्क देना ज़रूरी है, ये एक्सक्लेमेशन मार्क ज़रूर दीजिएगा। और फिर एक लाइन जस्ट नीचे आने के बाद थोड़ा सा स्पेस छोड़ते हुए आप लोग को लिखना है नहायत अदब के साथ अर्ज़ है कि ये हर दरख्वास्त में रहेगा। उसके बाद से आप अपना बात लिखना स्टार्ट कीजिए, जो भी आप लोगों का मौजू है, जिस चीज़ के लिए आप लोग दरख्वास्त लिखे हैं वो बात लफ्ज़ों को सजाकर एकदम अच्छे तरीके से लिख दीजिएगा यहाँ पर। और फिर लिहाजा आपसे पुरखलूस गुजारिश है कि ये भी हर दरख्वास्त में रहेगा। लास्ट में गुजारिश किया जाता है कि आप हमारी कॉलेज की फ़ीस माफ़ कर दीजिए, या फिर लिहाजा आपसे पुरखलूस गुजारिश है कि आप हमें दो दिन की छुट्टी दे दीजिए, या फिर लिहाजा आपसे पुरखलूस गुजारिश है कि आप दो दिनों की गैर हाज़िरी मुआफ़ करने की ज़हमत फरमाएँ, ठीक है। जो भी आप लोग का मौजू है बस ये स्टार्टिंग में रहेगा, ठीक है। मतलब लिहाजा आपसे पुरखलूस गुजारिश है कि ये रहेगा, मतलब गुजारिश करना है ना आप लोगों को कि या आप फ़ीस माफ़ कर दे या फिर छुट्टी दे दे या फिर नौकरी दे दे, ठीक है, कुछ भी करने के लिए गुजारिश करना होता है दरख्वास्त में, तो इसी वजह से मैं लिखी हूँ लिहाजा आपसे पुरखलूस गुजारिश है कि, और ये हर दरख्वास्त में रहेगा। उसके बाद से लास्ट में आप लोगों को सबसे लास्ट में लिखना है, इसके लिए मैं आपकी दिल से शुक्रगुजार रहूँगी। अगर आप लोग लड़के हैं तो लिख दीजिएगा इसके लिए मैं आपका दिल से शुक्रगुजार रहूँगा, ठीक है। और लास्ट में आप लोगों को बाएं तरफ चले जाना है, आपका फर्माबरदार लिख दीजिएगा। आपका फर्माबरदार शागिर्द अगर आप लोग लड़के हैं तो, नहीं तो लड़की है तो इसी तरह लिखिएगा। और नीचे नाम डालना रहता है, लेकिन आप लोग नाम नहीं लिखिएगा, अलिफ बेजीम डाल दीजिएगा। क्लास रोल नंबर की जगह ए बी सी डी या फिर एक्स वाई जेड डाल दीजिएगा। और इधर जस्ट इसके दाएं तरफ आ जाना है और डेट लिख देना है, बस, और कुछ नहीं। बस आप लोग को दिखा देना है कि हाँ आप लोग को दरखास्त लिखने आता है। तो इसी बात पर वीडियो को लाइक फटाफट कर दीजिए और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दीजिए अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास, जितने भी आप लोग के रिश्तेदार हैं चारों तरफ शेयर कर दीजिए, ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके और दरखास्त लिखना सीख सके। क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट इसको टफ समझते हैं, आप लोग को आसान लगा है, जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई हूँ समझ में आया है, तो इस बात पर लाइक शेयर तो बनता है। फटाफट लाइक शेयर कर दे और सभी लोगों तक वीडियो को पहुँचा दे, ठीक है। और सबसे पहले तो आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ और I hope आप लोग वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दिए होंगे। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे, ठीक है। इसके साथ साथ एक और इम्पॉर्टेंट बात बता देना चाहती हूँ कि बहुत जल्द मजमून का भी वीडियो अपलोड होगा कि कैसे मजमून आप लोग लिखेंगे, क्या है तरीका, हंड्रेड परसेंट सही तरीका मैं आप लोग को बताऊँगी मजमून लिखने का। मजमून में भी काफ़ी स्टूडेंट कंफ्यूज रहते हैं और इनफैक्ट मजमून पाँच नंबर का नहीं आता है बल्कि आठ नंबर का आता है आप लोग के एग्ज़ाम में, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है मजमून लिखना। तो मैं आप लोग को इसके नेक्स्ट वीडियो में जस्ट आप लोग एक दो दिन वेट कर लीजिए, मैं आप लोग को मजमून लिखना भी बता दूंगी एकदम ज़बरदस्त तरीका ट्रिक के साथ। उस ट्रिक से आप लोग आसानी से लिख सकते हैं मजमून, ठीक है। तो आप बस दो तीन दिन वेट कर लें। आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।